नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। Narottam Mishra ने Kamal Nath पर फिल्मी अंदाज में कसा तंज। Narottam Mishra ने फिल्मी अंदाज में Kamal Nath पर तंज कसा है। Kamal Nath की मेरा क्या कसूर है वाली बात पर चुटकी लेते हुए गृह मंत्री ने कहा कि दोनों सत्ता के नशे में चूर, ना इसका कसूर ना उसका कसूर, ना इसने सिग्नल देखा और ना उसने सिग्नल देखा, एक्सीडेंट हो गया रब्बा रब्बा। उन्होंने कहा कि Kamal Nath जी, आपका कसूर ये था कि आपने जनता से झूठ बोला, किसानों को ठगा और नौजवानों से झूठ बोला। शिवराज सरकार ने अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को दिया कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री का दर्जा। आगामी चुनाव से पहले मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार ने बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेला। शिवराज सरकार ने बारह निगम मंडल प्राधिकरण आयोग कमेटी एवं बोर्ड के अध्यक्ष उपाध्यक्षों को कैबिनेट एवं राज्य मंत्री का दर्जा देने के बाद अब मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद के उपाध्यक्ष विभाष उपाध्यक्ष को राज्य मंत्री का दर्जा प्रदान किया है। इस संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग ने आदेश जारी कर दिए हैं। Kamal Nath ने किया वादा, पत्रकारों के संरक्षण के लिए वचन पत्र में करेंगे विशेष प्रावधान। पीसीसी अध्यक्ष Kamal Nath ने आरोप लगाते हुए कहा कि भारतीय जनता पार्टी सरकार की तस्वीर सबके सामने है। शिक्षा एवं स्वास्थ्य, निवेश, रोजगार, कानून व्यवस्था से लेकर गौवंश तक हर क्षेत्र में बीजेपी ने सत्यानाश किया। उन्होंने कहा कि किसान खाद, बीज और फसलों के उचित मूल्य के लिए भटक रहा है। प्रदेश की आर्थिक गतिविधि आज चौपट हो चुकी है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस अपने वचन पत्र में किसानों, कर्मचारियों, श्रमिकों के साथ पत्रकारों के लिए भी विशेष प्रावधान करेगी। आयुष विभाग द्वारा फार्मासिस्ट के पदों पर की गई नियुक्तियां निर्णय के अधीन। हाईकोर्ट ने अंतरिम आदेश के जरिए आयुष विभाग द्वारा फार्मासिस्ट के पदों पर की गई सभी नियुक्तियों को विचाराधीन याचिका के अंतिम निर्णय के अधीन कर दिया। इसी के साथ व्यापम आयुष विभाग व चयनित अभ्यर्थियों को नोटिस जारी कर जवाब तलब किया गया। न्यायमूर्ति विवेक अग्रवाल की एकलपीठ के समक्ष मामले की सुनवाई हुई। अप्रैल को एक्टिव होगा नया सिस्टम, छाएंगे बादल। मध्य प्रदेश में 10 अप्रैल तक मौसम में परिवर्तन का दौर जारी रहने वाला है। वहीं 8 अप्रैल को एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने जा रहा है, जिससे मौसम की गतिविधियों में तेजी आएगी। एमपी मौसम विभाग की माने तो आज से ग्वालियर, चंबल और जबलपुर संभाग में बादलों और बारिश का असर देखने को मिलेगा। तापमान 40 डिग्री के आसपास रहने का अनुमान है। ग्वालियर में 5 से 10 अप्रैल के बीच बारिश तो जबलपुर में 6 से 7 अप्रैल को हल्के बादल छाए रहेंगे। ओबीसी महासभा का बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा को नोटिस। ग्वालियर ओबीसी मुद्दे पर बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को नोटिस जारी कर दिया गया। नोटिस के हवाले से बताया कि राहुल गांधी के मुद्दे पर जेपी नड्डा ने ट्वीट में ओबीसी महासभा का अपमान किए जाने की बात कही। इसी ट्वीट को आधार मानकर ओबीसी महासभा राष्ट्रीय कोर कमेटी के सदस्य की ओर से जेपी नड्डा को नोटिस भेजा गया। नोटिस मिलने के 24 घंटे के भीतर जवाब देने की बात कही गई।
इंदौर में मंगलवार को कोरोना के छह मरीज, इस समय कुल बयालीस मरीज एक्टिव। तापमान में उतार चढ़ाव के साथ इंदौर में कोविड 19 के मामले भी बढ़ते जा रहे हैं। सोमवार को 11 और मंगलवार को छह नए कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले। इनमें से दो रोगी अस्पताल में भर्ती हैं। छह महीने के बाद शहर में डबल डिजिट वाले कोविड केस मिले, क्योंकि इसमें पहले 6 सितंबर 2022 को 10 केस मिले थे। इसके साथ ही पिछले चार दिनों में 16 मामले पॉजिटिव मिले। चीतों की रखवाली करेगा इलू, स्पेशल ट्रेनिंग के बाद किया गया तैनात। कूनो नेशनल पार्क में चीतों की सुरक्षा और निगरानी रखने के लिए अब ईलू तैनात रहेगा। शिकारियों और भी निगरानी के लिए ईलू डॉग को रखा गया है। श्योपुर के कूनो सेंचुरी को मिला जर्मन शेफर्ड डॉग अब कूनो नेशनल पार्क की रखवाली करेगा। ईलू नाम का ये डॉग कूनो नेशनल पार्क में चीतों की रखवाली के साथ साथ होने वाले वन्य जीवों के शिकार पर रोक लगाने और उनको पकड़ने में सहायता करेगा। चतुर्थ श्रेणी के पदों पर नहीं होगी सीधी भर्ती, आउटसोर्स के जरिए रखे जाएंगे कर्मचारी। मध्य प्रदेश में युवाओं के लिए नौकरी का सुनहरा मौका आया है। चतुर्थ श्रेणी के पदों पर सीधी भर्ती नहीं होनी है, जिसके लिए आदेश जारी कर दिया है। अभी आउटसोर्स के जरिए कर्मचारी रखे जाएंगे। वित्त विभाग ने निर्देश जारी कर दिए हैं। आउटसोर्स एजेंसी के द्वारा तय किए गए पदों के विरुद्ध एचआर की सेवाएं तब तक दी जाएं जब तक भर्ती की प्रक्रिया के अनुसार योग्य अभ्यर्थी नियुक्त नहीं कर दिए जाते। प्रदेश का पहला ग्रामीण कचरा ट्रैकिंग ऐप राजधानी में शुरू, जिले की 222 पंचायतों को होगा सीधा फायदा। मध्य प्रदेश का पहला ग्रामीण कचरा ट्रैकिंग ऐप राजधानी भोपाल में शुरू हुआ। जिले की 222 पंचायतों को सीधा फायदा होगा। पंचायतों में कितना कचरा जमा हो गया है, इसकी जानकारी इस ऐप के द्वारा मिलेगी। स्वच्छता में इस ऐप के द्वारा सरकार की ये एक नई और सजग पहल है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।